Hello everyone, welcome to the channel Tutorbox. और आज की इस क्लास में मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ मेडिकल राइटिंग फील्ड में किस तरह की Job Opportunity है और यहाँ आपका कैरियर बनाने के लिए क्या-क्या स्कोप अवेलेबल है। जनरली मेडिकल राइटिंग के बारे में कम ही बच्चों को पता है और इसको कम ही लोग अपनाते हैं। तो आइए इसके बारे में जानते हैं कि आखिर इसमें क्या हमारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने चाहिए इस फील्ड में जॉब पाने के लिए, इसमें कौन से स्किल रिक्वायर्ड है, इस फील्ड के अंदर किस तरह का वर्क हमें करना पड़ता है और यहाँ पर हमें सैलरी कितनी मिलेगी और क्या इसमें ग्रोथ हमारी होती रहेगी या फिर ग्रोथ के चांसेस कम हैं। इसके अलावा यहाँ पर इसमें कौन-कौन सी कंपनीज़ हैं जो कि इसमें जॉब्स देती हैं। तो इन सभी बातों को आज हम इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जानिए कि मेडिकल राइटिंग होती क्या है। तो यहाँ पर देखिए, जो मेडिकल राइटिंग है बेसिकली क्या है, मतलब मेडिकल राइटिंग को अगर वर्ड को हम तोड़े तो यहाँ पर मेडिकल मीन्स जो है मेडिकल फील्ड से रिलेटेड हो गया और राइटिंग मतलब जो कि आप कुछ भी आप लिखते हैं, आर्टिकल लिखते हैं, इस तरह का, मतलब कि यहाँ पर आपको कुछ ना कुछ राइटिंग पार्ट करना होगा अपने जॉब में। तो सबसे पहले समझते हैं कि मेडिकल राइटिंग के टाइप्स क्या-क्या हैं। देखिए, एक तो होती है रेगुलेटरी राइटिंग, एक होती है क्लिनिकल ट्रायल्स राइटिंग, इसके अलावा एजुकेशनल राइटिंग होता है और पब्लिकेशन राइटिंग और पब्लिकेशन ब्लॉग राइटिंग और इसके अलावा जो है प्रमोशनल राइटिंग। तो इस तरह के कुछ अलग-अलग सेगमेंट्स हैं जिनमें आप राइटिंग कर सकते हैं। तो अब देखिए क्या राइटिंग में हमें करना क्या होगा। तो बेसिकली क्या होता है राइटिंग में, जैसे अगर आप रेगुलेटरी राइटिंग कर रहे हैं तो रेगुलेटरी राइटिंग में क्या होगा, क्योंकि रेगुलेटरी फील्ड के लिए आप राइटिंग करेंगे तो यहाँ पर जैसे जिस भी कंपनी को ए एन डी ए सबमिशन करना है या एन डी ए सबमिशन करना है या आई एन डी सबमिशन करना है या कि, किसी कंट्री के अंदर अप्रूवल लेना है, तो उससे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट प्रिपरेशन करना होगा वो मेडिकल राइटिंग के अंदर आ जाएगा, तो उसको हम रेगुलेटरी राइटिंग बोलेंगे। अगर क्लिनिकल ट्रायल राइटिंग की बात करें तो यहाँ पर क्लिनिकल ट्रायल में मतलब प्रोटोकॉल आपको अप्रूव कराना है क्लिनिकल ट्रायल्स के लिए, साथ ही साथ जो क्लिनिकल ट्रायल्स के रिजल्ट आए हैं उन ट्रायल्स के रिजल्ट को राइट करना और उसके स्टेटिस्टिकल एनालिसिस को पढ़कर उसको इंटरप्रीट करके फिर रिजल्ट को अपनी लैंग्वेज में लिखना और काफ़ी सारी क्लिनिकल ट्रायल्स को पढ़कर कुछ अपने रिव्यूज़ बनाना, तो इस ये सब कुछ जो है वो क्लिनिकल ट्रायल राइटिंग में आएगा। फिर अब जैसे पब्लिकेशन राइटिंग, तो पब्लिकेशन राइटिंग में देखिए जहाँ पर भी कंपनीज ने जो रिसर्च किया है, चाहे वो प्री क्लिनिकल रिसर्च हो या क्लिनिकल रिसर्च हो या फिर कोई और फार्मास्यूटिकल रिसर्च हो, तो उसको जब पब्लिश करना है उनको अपने नए मॉलिक्यूल के लिए, क्योंकि वो पब्लिकेशन जो है सपोर्टिंग एविडेंस हो जाएगा उनकी नए मॉलिक्यूल के लिए फर्दर अप्रूवल के लिए, तो उस पब्लिकेशन को रिजल्ट को किस तरह से लिखना है और फिर डिस्कशन किस तरह से लिखना है। तो इस तरह का जो राइटिंग होती है वो पब्लिकेशन राइटिंग के अंदर आएगा। फिर होता है प्रमोशनल राइटिंग। तो प्रमोशनल राइटिंग में मतलब कि जहाँ पर जिस भी कंपनी का मॉलिक्यूल उसको मार्केट के अंदर सेल करना है तो वहाँ पर उसको सेल करने के लिए, उसकी मार्केटिंग करने के लिए किस तरह का प्रमोशनल मटेरियल बनाना पड़ेगा। तो पिक्टोग्राम्स बनाने पड़ेंगे, मोनोग्राम्स बनाने पड़ेंगे और उसके ब्रोशर्स बनाने पड़ेंगे, लीफलेट्स बनानी पड़ेगी, ताकि वो मेडिकल प्रैक्टिशनर को सर्कुलेट किया जा सके और उनकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बनाया जा सके, आम पब्लिक के लिए बनाया जा सके कि जो नया मॉलिक्यूल आया है उसमें क्या-क्या जो है बेनिफिट है। जैसे कि कोरोना के केस में रेमडेसिविर आया था तो उसके प्रमोशनल मटेरियल बाद में बनाए गए और उसके अलावा भी कोविड वैक्सीन से रिलेटेड जो भी उनके प्रमोशनल मटेरियल बनाया गया तो वो भी मेडिकल राइटिंग का ही पार्ट होता है। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि बेसिकली मेडिकल राइटिंग में होता क्या है। तो अब यहाँ पर देखिए कि आपको जॉब में करना क्या होगा। तो बेसिकली आप लोगों को क्या करना होगा जॉब के अंदर, यहाँ पर आपको राइटिंग स्किल आपको आने चाहिए और आपको काफ़ी सर्च करना पड़ेगा और सर्च करने के बाद में आपको उस आर्टिकल को या जो भी आपको टास्क मिला है उस टास्क को कंप्लीट करना पड़ेगा सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम। जैसे कि कुछ के मेडिकल की केस रिपोर्ट्स हैं उसको पढ़ना पड़ेगा और उससे फिर फर्दर अपना कंक्लूजन निकाल के आप लोगों को राइट अप करना होगा। तो ये आपको अलग-अलग टास्क मिलेगी, चाहे आप रेगुलेटरी राइटिंग कर रहे हो या क्लिनिकल ट्रायल में राइटिंग कर रहे हो या मेडिकल राइटिंग कर रहे हैं या पब्लिकेशन या फिर आप प्रमोशनल राइटिंग कर रहे हैं, तो उससे रिलेटेड टास्क ही आप लोगों को करनी पड़ेगी। तो अब आइए देखिए यहाँ पर आप लोगों को स्किल क्या चाहिए, किस तरह के स्किल चाहिए इस वर्क को करने के लिए। तो सबसे पहले तो ये स्किल है कि आप लोगों के पास में जो भी बच्चा इस फील्ड में आना चाहता है तो उस बच्चे के लिए सबसे पहला तो ये है कि उसमें रीडिंग और राइटिंग का पैशन होना चाहिए। जिस बच्चे में रीडिंग और राइटिंग का पैशन है वही इस फील्ड को अपनाए। अगर जिसमें रीडिंग और राइटिंग का पैशन नहीं है तो उस लोगों के लिए ये फील्ड नहीं है, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी रीडिंग करनी पड़ेगी और फिर उस रीडिंग करने के बाद जो भी आप इंटरप्रीट करेंगे उसको आपको अपने राइटअप में लिखना होगा। क्लियर? तो रीडिंग राइटिंग का पैशन होना चाहिए। फर्दर कंप्यूटर स्किल्स जैसे जो एम एस ऑफिस है उसका स्किल होने चाहिए। और जो एक और अनादर इंपॉर्टेंट है, मतलब इंग्लिश लैंग्वेज में आपकी कमांड होनी चाहिए। साथ ही साथ क्लिनिकल ट्रायल्स का मेडिकल राइटिंग कर रहे हैं तो क्लिनिकल ट्रायल्स को इंटरप्रीट करने के लिए आपको स्किल होने चाहिए और इंग्लिश की कमांड होनी चाहिए। अगर आप रेगुलेटरी फील्ड में आप कर रहे हैं तो आपको जितनी भी गाइडलाइंस हैं उनकी कमांड होनी चाहिए और इंग्लिश की कमांड तो होनी ही चाहिए। और अगर आप प्रमोशनल राइटिंग कर रहे हैं तो आपको मोनोग्राम, पिक्टोग्राम बनाने आने चाहिए, मतलब कि ग्राफिक एनिमेशंस की जो है आपको नॉलेज और एक्स्ट्रा होनी चाहिए और कंप्यूटर स्किल्स तो हैं ही सही।
तो इस तरह से मैंने आप लोगों को स्किल्स के बारे में बताया कि ये स्किल्स आपको लोगों को आनी चाहिए और बेसिकली पेशेंस होना चाहिए और लिमिटेड टाइम पीरियड में आपको वर्क करने की कैपेसिटी होनी चाहिए ताकि आप उस वर्क को कंप्लीट कर सकें जो भी आपको टाइम फ्रेम दिया हुआ है। तो अब देखिए यहाँ पर देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो बेसिकली यहाँ पर फार्मेसी, Lifesciences और मेडिकल फील्ड और नर्सिंग फील्ड से रिलेटेड जो पर्सनस हैं वो एंट्री कर सकते हैं। तो फार्मेसी, Lifesciences ग्रेजुएट जो होते हैं और पोस्ट ग्रेजुएट जो होते हैं और पीएचडी कैंडिडेट, अब तीन कैटेगरी हो गई इनकी। तो ग्रेजुएशन में जो है अगर जो भी बच्चा बी फार्मा किया हुआ है और वो उसके बाद मेडिकल राइटिंग फील्ड में आना चाहता है तो उसके लिए वो चाहे तो PG diploma in medical writing का कोर्स कर ले या certificate course in medical writing कर ले, तो उस कोर्स से उसको हेल्प मिल जाएगी जॉब पाने में। और अगर कोई बच्चा पीजी किया हुआ है तो भी अगर ये Diploma कर लेता है या सर्टिफिकेट कोर्स कर लेता है तो उसकी एंट्री हो सकती है, और बिना इसके भी उसकी एंट्री हो सकती है। जैसे कि कोई फार्माकोलॉजी का पीजी है या फिर मॉलिक्यूलर बायोलॉजी है, बायोकेमिस्ट्री है, माइक्रोबायोलॉजी है या बायोटेक्नोलॉजी है, इन फील्ड में उसने पीजी किया है तो उसकी एंट्री हो सकती है, और पीएचडी भी इन्हीं फील्ड में की है तो भी उसकी एंट्री हो जाएगी। अब आते हैं हम सैलरी वाले पोर्शन पे कि हमें सैलरी क्या मिलेगी। तो अगर आप बी फार्म करके एंट्री किए हैं तो आप लोगों को पंद्रह से पच्चीस हज़ार के बीच में आपकी शुरुआत हो जाएगी। अगर आप पीजी किए हुए हैं तो आपको पच्चीस हज़ार से पैंतीस हज़ार के बीच में शुरुआत हो जाएगी। और अगर आप पीएचडी करके एंट्री करें हैं तो आपको पर एनम सिक्स टू एट लाख का पैकेज आपको मिल जाएगा। क्योंकि पर्सन्स कम हैं इस फील्ड में तो यहाँ पर जो है डिमांड अच्छी है और आपको सैलरी भी अच्छी मिल रही है। पीएचडी और पोस्ट ग्रेजुएट के लिए ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। जिन लोगों को रीडिंग और राइटिंग का पैशन है वो इस फील्ड को चुन सकते हैं। तो मैंने आप लोगों को सैलरी बता दी। अब सैलरी डिपेंड करेगी कि आपने कौन किस तरह की कंपनी ज्वाइन की है। तो यहाँ पर देखिए कौन कौन सी कंपनी जो है मेडिकल राइटिंग में वर्क कर रही है। तो देखिए बेसिकली जो एम एन सीज़ हैं, मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है या बायोटेक्नोलॉजिकल कंपनी है, वैक्सीन फॉर्मेशन वाली कंपनीज़ हैं और Lifesciences जो कंपनी है वो इसमें इन्वॉल्व हैं। तो मल्टीनेशनल कंपनी का in house medical writing department होता है, वहाँ पर आपकी जॉब लग सकती है। साथ ही साथ कुछ न्यू स्टार्टअप हैं जो केवल और केवल मेडिकल राइटिंग का ही वर्क करते हैं, मेडिकल राइटिंग, एडिटिंग, इस तरह का वर्क वहाँ पर किया जाता है। तो वहाँ न्यू स्टार्टअप में भी आप जा सकते हैं। और जो इंडियन फार्मास्यूटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, कुछ फार्मास्यूटिकल ऑर्गेनाइजेशन में अपना भी मेडिकल राइटिंग हाउस है। तो यहाँ पर देखिए जो न्यू स्टार्टअप्स हैं उनमें से कैक्टस कम्युनिकेशन है, मैक्स नीमान है, मैक्रो केयर ऑर्गेनाइजेशन है, इसके अलावा क्लिनेक्स Lifesciences है, रिलायंस Lifesciences है, और अगर क्लिनिकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन देखें तो वीडा सीआरओ है और क्विंटाइल्स है हो गया, इसके साथ ही साथ परेक्सल जो है वो भी इस फील्ड में वर्क करता है। अगर हम मल्टीनेशनल में देखें तो नोवार्टिस हो गया, एस्ट्राजेनेका हो गया, नोवा नॉर्डिस्क हो गया, तो ये काफ़ी सारे ऑर्गेनाइजेशन है। इसके अलावा टेक ऑब्जर्वर है, इंडीजीन है, ये सारी कंपनियां भी मेडिकल राइटिंग फील्ड में आपको जॉब देती हैं। तो आप इसमें जो है कंपनी की वेबसाइट पे जा सकते हैं और वहाँ पर अपने जॉब्स दे सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए मेडिकल राइटिंग में एक और ऑप्शन अवेलेबल है, यहाँ पर आप वर्क फ्रॉम होम और फ्रीलांसिंग का वर्क भी कर सकते हैं। अगर मेडिकल राइटिंग फील्ड में वर्क फ्रॉम होम और फ्रीलांसिंग का ऑप्शन अवेलेबल है तो इसका मतलब ये हो गया कि आप अगर कोई दूसरा जॉब कर रहे हैं और आप अपना टाइम मैनेज कर सकते हैं और आपका रीडिंग राइटिंग में पैशन है तो आप मेडिकल राइटिंग का वर्क भी कर सकते हैं। जैसे जो टीचर्स होते हैं, टीचिंग करते हैं फार्मास्यूटिकल फील्ड में या Lifesciences फील्ड में, तो उन लोगों के लिए मेडिकल राइटिंग का फील्ड जो है एक्स्ट्रा इनकम का जरिया हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को मेडिकल राइटिंग की जो भी कंपनी है, जैसे कैक्टस कम्युनिकेशन है, तो उसका वो अगर आप वहाँ पर उसकी वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पर फ्रीलांसिंग का एक ऑप्शन आएगा। उस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपको फ्रीलांसिंग की जॉब नज़र आ जाएंगी। उसके लिए आप लोगों को टेस्ट देना होगा, वो टेस्ट आप लोगों को पास करना होगा और आप फिर अगर आप टेस्ट में पास हो जाते हैं तो फिर आप फ्रीलांसिंग का वर्क उनसे ले सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रीलांसिंग का ऑप्शन भी अवेलेबल है। मींस मेडिकल राइटिंग ऐसा है जिसमें आप अगर कुछ और दूसरा जॉब अगर आप कर रहे हैं और उसके साथ में आप टाइम मैनेज कर सकते हैं, अपना टाइम निकाल सकते हैं, तो आप एक्स्ट्रा इनकम भी मेडिकल राइटिंग से कर सकते हैं। अब आप लोगों के मन में ये प्रश्न आ रहा होगा कि क्या मेडिकल राइटिंग के फील्ड में ग्रोथ होगी या ये फील्ड कुछ टाइम के लिए ही है। तो देखिए क्लिनिकल ट्रायल चलती रहेंगी, रेगुलेटरी अप्रूवल्स होते रहेंगे और प्रोडक्ट्स नए नए आते रहेंगे, उनका प्रमोशन होता रहेगा। तो मतलब ये सारी एक्टिविटी हमेशा के लिए होती रहेंगी। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये फील्ड भी लगातार ग्रोथ करता ही रहेगा और रेगुलरली ये फील्ड भी ग्रोथ कर ही रहा है। तो यहाँ पर आपकी सैलरी में भी अच्छी ग्रोथ होती रहेगी, क्योंकि जैसे कोई अगर पीएचडी पर्सन है उसकी इनिशियल स्टार्टिंग 6 टू 8 लाख से हो रही है, तो आप सोच ही सकते हैं कि जब उसको 2 टू 5 ईयर का एक्सपीरियंस हो जाएगा तो उसका सैलरी हाइक कितना हो जाएगा। ऑलमोस्ट आप 10% तो हर साल इंक्रीमेंट लग ही जाता है। और अगर आप कंपनी अपनी चेंज करते हैं तो 20 टू 30% आपका हाइक लग जाता है। तो इस तरह से आपकी सैलरी में अच्छे हाइक लग जाएंगे मेडिकल राइटिंग के जॉब में। अब सवाल ये आता है कि इसके इंटरव्यू में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये इंटरव्यू के जो क्वेश्चंस हैं और ऑनलाइन आप जो एग्ज़ाम होता है उसको किस तरह से क्रैक करेंगे और कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, तो फर्दर इसका मैं अलग से लेक्चर आप लोगों को बना दूंगा, तो आप उसको भी देखिएगा।
तो I hope यहाँ पर जो भी मैंने डिस्कस किया है मेडिकल राइटिंग फील्ड के बारे में, इसमें किस तरह की जॉब्स अवेलेबल हैं, क्या स्किल रिक्वायरमेंट है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सैलरी आपको क्या मिलेगी और आपकी करियर की ग्रोथ किस तरह से होगी, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होगी। अगर इस में आप लोगों को कोई क्वेरी है तो वो क्वेरी आप कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उसका रिप्लाई करने की ज़रूर कोशिश करूँगा। और अगर आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया है तो इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर करें। जय भारत, जय हिंद।